गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 4 अक्टूबर और आज 4 अक्टूबर से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरे डिटेल में समझाऊंगा। सो, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरे वीडियो को पेशेंस के साथ एंड तक देखिएगा एंड I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। और आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो आइए अब बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं और करते हैं पिछले पिछले कुछ दिनों के Current Affairs की क्विक रिवीजन। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में DRDO defence and research organisation द्वारा उड़ीसा में very short range air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। सेकंड क्वेश्चन है, अरबपति मुकेश अंबानी के बेटे आकाश अंबानी का नाम दुनिया में उभरते सितारों की सूची में टाइम हंड्रेड पत्रिका की सूची में रखा गया। थर्ड क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ में 20 बौद्ध गुफाओं की खोज की गई। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा प्रदूषण से निजात पाने के लिए 15 सूत्रीय विंटर एक्शन प्लान की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार द्वारा चीपी हवाई अड्डे का नाम बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर रखने की मंजूरी दे दी है। हाल ही में रामचरण तेलुगु जो जो कि एक तेलुगु अभिनेता हैं, हीरो मोटोकॉर्प के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। अभी हाल ही में Ajay Srivastava Indian Overseas Bank के एमडी एंड सीईओ बने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार हिंडन नदी उत्तर प्रदेश की सबसे प्रदूषित नदियों में से एक घोषित हुई है। हिंडन नदी, इस नदी को आप याद रखिएगा। हाल ही में अडानी एनर्जी लिमिटेड द्वारा जैसलमेर में दुनिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र चालू किया गया है। एंड लास्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में तेलंगाना सरकार द्वारा आसरा पेंशन की शुरुआत की गई है। अब बात करेंगे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के मंत्री सुधाकर सिंह ने किस पद से इस्तीफा दे दिया है? तो अभी हाल ही में आ, सुधाकर सिंह जो बिहार के कृषि मंत्री थे, इन्होंने अभी कृषि मंत्री के पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो मैं आपको बता दूं, हर साल 3 अक्टूबर को जर्मन एकता दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो जर्मन एकीकरण की याद में मनाया जाता है। अभी हमने 2 अक्टूबर को मनाया गांधी जयंती एवं अहिंसा दिवस, लाल बहादुर शास्त्री जयंती और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। और 1 अक्टूबर को मनाया हमने शाकाहारी दिवस, इंटरनेशनल कॉफ़ी डे, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस और राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस। इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को ने कितने भारतीय विरासत वस्त्रों की सूची जारी की है? यूनेस्को ने तो अभी हाल ही में 50 भारतीय विरासत वस्त्रों की सूची जारी है। अब बात हो रही है यूनेस्को की, तो यूनेस्को से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लीजिए आप। यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। इसके जो हेड है वो है एडेरू एजेला, इसके अभी करंट हेड हैं। और 2022 में विश्व धरोहर स्थलों की संख्या अड़तीस से बढ़कर चालीस हो गई है। पहले जो विश्व धरोहरों की संख्या थी वो अड़तीस थी, लेकिन अब चालीस हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसरा पेंशन योजना हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तो अभी हाल ही में तेलंगाना सरकार द्वारा आसरा पेंशन योजना की शुरुआत की गई है। मैं आपको बता दूं, ये सभी वर्ग समुदाय के लिए सुरक्षित जीवन मुहैया कराना इस पेंशन योजना का जो मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, आसरा पेंशन योजना तेलंगाना राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा सरकारी बसों की यात्रा के लिए दिव्यांगों को स्मार्ट यात्रा कार्ड प्रदान किया जाएगा? तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सरकारी बसों की यात्रा के लिए दिव्यांगों को स्मार्ट कार्ड यात्रा प्रदान किया जाएगा। अब बात हो रही है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। वर्तमान के जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो है योगी आदित्यनाथ। स्थापना हुई थी 24 जनवरी 1950 को। वर्तमान राज्यपाल जो है वो है आनंदीबेन पटेल। यूपी के लखनऊ को हम नवाबों का शहर भी कहते हैं। ठीक है, आर्थिक राजधानी जो है उत्तर प्रदेश का वो है कानपुर। यूपी के कुशीनगर में ही महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था। महापरिनिर्वाण इसे याद रखिएगा। और यूपी को पहले हम यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से भी जानते थे, यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से इसका पुराना नाम था। और त्रिभुवन नारायण सिंह उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री के पद पर सबसे कम समय तक रहे थे। कौन? त्रिभुवन नारायण सिंह। सम्राट अशोक द्वारा बनाया गया सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश के सारनाथ में ही स्थित है, इसे आप याद रखिएगा। और 9 अगस्त 1925 में उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड हुआ था। कब? 9 अगस्त 1925 को। और अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चौथे टाइगर रिजर्व की घोषणा की गई है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा अभी हाल ही में माई गवर्नमेंट यानी मेरी सरकार पोर्टल को लॉन्च किया गया है, इसे याद रखिएगा। और प्रधानमंत्री मोदी के महत्वाकांक्षी मिशन अमृत सरोवर के तहत, सॉरी यहाँ तहत होता अध्यक्ष लिखा गया है, तहत आठ हजार चार सौ बासठ अमृत सरोवर यानी झीलों का निर्माण किया गया है। कितने? तो आठ हजार चार सौ बासठ, जिसका उद्देश्य क्या है? भविष्य की पीढ़ियों के लिए पानी को कंजर्व करना है। ठीक है, और अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे जो दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबा है एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया गया है। और अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के झांसी में पहली एस्ट्रोनॉमी लैब का शुभारंभ किया गया है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैंने इस वीडियो में सेलेक्ट कर लिए। सो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो सारे क्वेश्चंस इस वीडियो में सेलेक्टेड हैं, सो आप इसे ध्यान से देखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड द्वारा, अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड द्वारा कि दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ चालू किया गया है? तो अभी हाल ही में राजस्थान के जैसलमेर में किया गया। और इसी तरह मई 2022 में अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड द्वारा जैसलमेर में ही 390 मेगावाट की क्षमता वाले भारत के पहले हाइब्रिड पावर प्लांट का संचालन किया गया था। कब किया गया था? तो मई 2022 में। कहाँ किया गया था? तो ये राजस्थान के जैसलमेर में ही किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के द्वारा किया गया था। ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दे दी है? तो अभी हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दे दी है। अब बात हो रही है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लो आप। तमिलनाडु की जो राजधानी है वह है चेन्नई। स्थापना दिवस 14 अप्रैल को मनाया जाता है। तमिलनाडु स्थापना दिवस 14 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्तमान जो मुख्यमंत्री है यहाँ के वो है एम के स्टालिन। वर्तमान जो राज्यपाल है वो है आर एन रवि। वर्तमान जिले जो हैं, टोटल जिले जो हैं तमिलनाडु में वो है 38। पड़ोसी राज्य की अगर बात की जाए तो कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, ये सब इसके पड़ोसी राज्य हैं। और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन द्वारा अन्नम एजुथुम योजना की हाल ही में शुरुआत की गई थी। कौन सा? अन्नम एजुथुम योजना। और अभी हाल ही में तमिलनाडु मुख्यमंत्री सरकार द्वारा स्कूलों में मुफ्त नाश्ता योजना की भी शुरुआत की गई है। और तमिलनाडु ने अभी हाल ही में तैरते हुए सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना की गई है तमिलनाडु में। ये सारी चीज़ें आप याद रखिएगा, हाल फिलहाल के ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी भविष्यवाणी के अनुसार महारानी क्वीन एलिजाबेथ की चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो एक फ्रांसीसी भविष्यवक्ता थे नास्त्रेदमस, इन्हीं की भविष्यवाणी के अकॉर्डिंग, जो भविष्यवाणी आज से 400 साल पहले की गई थी, उन्हीं के भविष्यवाणी के अकॉर्डिंग महारानी क्वीन एलिजाबेथ की चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। और अभी वहाँ के राजा बने हैं प्रिंस चार्ल्स तृतीय, इसे आप याद रखिएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडोनेशिया में आयोजित तीसरी जी ट्वेंटी बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो अमिताभ कांत ने अभी हाल ही में इंडोनेशिया में आयोजित तीसरी जी ट्वेंटी बैठक का उद्घाटन किया है। किसने? अमिताभ कांत ने। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका की सूची 100 उभरते नेताओं की सूची में एकमात्र भारतीय के रूप में किसे नामित किया गया? तो अभी हाल ही में मुकेश अंबानी के बेटे आकाश अंबानी को किया गया है। मैं आपको बता दूं कि आ, ये जो पत्रिका है टाइम हंड्रेड नेक्स्ट में 100 उभरते सितारों को स्थान दिया जाता है, जो दुनिया को न सिर्फ व्यापार बल्कि मनोरंजन, खेल, राजनीति, स्वास्थ्य, विज्ञान के क्षेत्र में और भविष्य में असाधारण प्रयास करने हेतु नामित किया जाता है। तो अभी हाल ही में आकाश अंबानी को इसमें नामित किया गया है। अब बात करते हैं वीडियो के एंड में।
वीडियो के एंड में मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा, बहुत ही सिंपल सा, जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। पहला क्वेश्चन है, आ, पहले लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड 2022 से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? एंड सेकंड क्वेश्चन है, मेक इन इंडिया प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ था? इन दोनों क्वेश्चन को मैंने अपने प्रीवियस, आ, वीडियो में डिस्कस कर रखा है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर चेकआउट कीजिए। सो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके दीजिएगा, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो तो उससे हमें पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है या नहीं। सो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो अच्छी बात है, अगर नहीं आ रही होगी तो मैं और भी इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा। सो आप अपना राय नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। सो आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, आ, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।